नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK यूट्यूब चैनल पर। NET political science subject के लिए आज जिन हम विचारक की बात करेंगे दोस्तों वो हैं JP Narayan, जयप्रकाश नारायण। NET political science syllabus में यूनिट थ्री यानी इकाई तीन में भारतीय राजनीतिक विचारकों के बारे में दे रखा है। लगभग 20 विचारकों का हम अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले आज जो शुरुआत कर रहे हैं हम वो कर रहे हैं JP NARAYAN से, यानी जयप्रकाश नारायण से। जयप्रकाश नारायण जी को भारत के समाजवादी विचारकों में विशिष्ट स्थान दिया जाता है। ये देखा जाए तो समाजवादी भी थे, गांधीवादी भी थे और सर्वोदयवादी भी थे। लेकिन जब इनकी थ्योरीज का अध्ययन करेंगे तो हमें पता चलेगा कि ये किसी भी एक विचारधारा से जीवन भर बंद कर नहीं रहे थे। इनके विचार समय के हिसाब से बदलते चले गए थे। इनका एक विशेष योगदान ये रहा कि इन्होंने एक समग्र क्रांति की बात कही थी, टोटल रेवोल्यूशन की बात कही थी, जिसमें इस दिशा में वो एक कदम आगे बढ़े लेकिन एक ही कदम बढ़ पाए और लोकनायक का समग्र क्रांति का विचार एक सपना बनकर ही रह गया था। ऐसे क्या कारण थे कि उनका ये विचार सपना बनकर रह गया था और कौन-कौन से योगदान इन्होंने दिए? संपूर्ण क्रांति के नाम से जाना जाता है। दलीय जो दलीय प्रणाली है उनकी इन्होंने बुराई क्यों की, लोकतंत्र के बारे में इन्होंने सुधार में कौन-कौन से विचार दिए, इस वीडियो नोट के माध्यम से हम इन्हें देखने जा रहे हैं। तो इनका जीवन काल जो है 1902 से उन्नीस सौ उन्यासी तक रहा। तो दोस्तों जब इनका जन्म हुआ था 1902 में, 11 अक्टूबर 1902 को, तो वो गांव सीता वदियारा जो गांव था वो उस समय पर कहाँ था? बिहार में था। लेकिन वर्तमान में वो कहाँ पर गांव है? यूपी में। वर्तमान में वो कहाँ पर है? यूपी में। और उस समय पर वो गांव कहाँ पे था? बिहार में। प्रारंभिक शिक्षा गांव से ही इन्होंने ली। इसके बाद में ये गांधी जी के साथ जुड़ गए। गांधी जी के साथ जुड़कर इन्होंने अपना अध्ययन किया, अमेरिका भी पढ़ने गए। साथ साथ इनकी जो रुचियां थी उनको भी इन्होंने ध्यान में रखा और कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी में इन्होंने दाखिला लिया, वहाँ पर इन्होंने पढ़ाई की। और अंत में ये हुआ दोस्तों 1975 में ये जेल में बंद थे क्योंकि क्रांतिकारी थे। 1975 में जेल में बंद थे और जेल में बंद होने के कारण इनका स्वास्थ्य बिगड़ा, वहीं इनका उपचार चल रहा था और स्वास्थ्य इतना बिगड़ा बिगड़ा कि ये स्वस्थ नहीं हो पाए और फिर 8 अक्टूबर उन्नीस सौ उन्यासी को इनका देहांत हो गया और देहांत होने से हमारे देश को एक गहरा आघात पहुंचा। अब 1902 से उन्नीस सौ उन्यासी के बीच में जो भी इन्होंने ऐसे काम किए जो कि हमारी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, पॉइंट बनता है, प्रश्न बनते हैं, उन पर हम आगे विस्तृत चर्चा कर लेंगे। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं आ पाई होगी। तो देखिए, भारतीय समाजवादी विचारक हैं। भारतीय समाजवादी विचारकों में इनको कैसा स्थान मिलता है?
विशिष्ट स्थान मिलता है, ठीक है, क्योंकि इनके योगदान के कारण। समग्र क्रांति, संपूर्ण क्रांति इनकी देन है। समग्र क्रांति की इन्होंने बात कही थी, अपने सिद्धांतों में कहा था, लेकिन जो ये करना चाहते थे उसकी तरफ ये बढ़े, लेकिन ये ज़्यादा आगे नहीं जा पाए। और इनका ये जो समग्र क्रांति, संपूर्ण क्रांति का जो सपना था, ये केवल और केवल एक सपना बनकर रह गया, यथार्थ में नहीं उतर पाया। इनकी कुछ किताबें हैं दोस्तों, जैसे समाजवाद, सर्वोदय और लोकतंत्र, टुवार्ड्स टोटल रिवोल्यूशन, भारतीय राजव्यवस्था की पुनर्रचना एक सुझाव और माई पिक्चर ऑफ सोशलिज्म। इन किताबों में से कोई भी किताब पूछी जा सकती है, तो इसलिए यहाँ पे आपके लिए विशेषतया ये दिखा दी गई है। इन किताब का नाम बिल्कुल ध्यान में रखिएगा कि समाजवाद, सर्वोदय और लोकतंत्र किताब किसकी है, तो जयप्रकाश नारायण की। टुवार्ड्स टोटल रिवोल्यूशन जयप्रकाश नारायण की, भारतीय राजव्यवस्था की पुनर्रचना एक सुझाव जयप्रकाश नारायण की और माई पिक्चर ऑफ सोशलिज्म ये भी किताब किसकी है दोस्तों, JP NARAYAN की, यानी जयप्रकाश नारायण की। इन्हें कुछ लोगों ने आ, इनको एक तरीके से कह सकते हैं कि कुछ नाम कहकर पुकारा या फिर अलग से इनको नाम दिया, जैसे भारतीय समाजवादी दर्शन का मानस पिता JP NARAYAN को किसने कहा, तो प्रोफेसर विमल प्रसाद ने। ध्यान में रखिएगा, प्रश्न यही बन जाते हैं कि जयप्रकाश नारायण को भारतीय समाजवादी दर्शन का मानस पिता किसने कहा, तो प्रोफेसर विमल प्रसाद ने। और गांधी जी ने इन्हें कहा था भारतीय समाजवादी दर्शन का अधिकारी विद्वान, भारतीय समाजवादी दर्शन का अधिकारी विद्वान गांधी जी ने कहा था किसे, जयप्रकाश नारायण को, यानी JP NARAYAN को। ठीक है, जयप्रकाश नारायण यानी JP NARAYAN को भारतीय समाजवादी दर्शन का अधिकारी विद्वान कहा था किसने, गांधी जी ने। ठीक है, अब देखिए, अब ये कुछ इनके विचार हैं, इनके बारे में हम विस्तृत रूप से बात करेंगे कि लोकतंत्र में सुधार की इन्होंने कौन-कौन सी बात कही थी JP NARAYAN जी ने। तो सबसे पहले हम लोकतंत्र में सुधार वाले पॉइंट को यहाँ पे समझ लेते हैं कि ये ऐसे कौन सी बात कह रहे थे कि जिससे लोकतंत्र में सुधार होना चाहिए, ऐसी कौन सी उनमें गलतियां हैं। तो ये जयप्रकाश नारायण जी ये कहते थे कि हमारी जो विद्यमान जो लोकतांत्रिक व्यवस्था है उसमें उसके स्थान पर एक वास्तविक लोकतंत्र की व्यवस्था होनी चाहिए। वास्तविक लोकतंत्र की व्यवस्था में इन्होंने कुछ सुधार के विचार दिए थे, जिसमें सबसे पहला विचार है दोस्तों दल विहीन लोकतंत्र। कौन सा? दल विहीन लोकतंत्र। ध्यान में रखिएगा, अब ये बातें जो भी मैं बता रहा हूं ध्यानपूर्वक सुनते और देखते जाइए, ठीक है। दल विहीन लोकतंत्र क्या था, इस, इसके, इसके बारे में JP NARAYAN सबसे ज़्यादा अपने विचार रखते थे, सबसे ज़्यादा जोर देते थे? तो JP NARAYAN कहते थे कि दलीय पद्धति राजनीतिक परिप्रेक्ष्य को भ्रष्ट कर देती है और वो राजनीतिक परिप्रेक्ष्य जब भ्रष्ट हो जाता है तो लोकतंत्र कैसा हो जाता है? दूषित हो जाता है, मतलब प्रदूषित हो जाता है। और हम चाहते हैं कि जनता अपने विवेक से कार्य करते हुए राजनीतिक स्वतंत्रता का उपभोग कर सके। इसके लिए हमें दल विहीन लोकतंत्र को आदर्श लोकतंत्र के रूप में अपनाना होगा। दल विहीन लोकतंत्र को आदर्श लोकतंत्र के रूप में अपनाना होगा। अब जी दल विहीन लोकतंत्र का मतलब क्या है? तो दल विहीन लोकतंत्र का मतलब इतना सा है दोस्तों कि शासन के, शासन का जो सारा ढांचा है उसका निर्माण निर्दलीयता के आधार पर किया जाना चाहिए, किसी भी दल को नहीं सौंपना चाहिए। जनता यानी हम अपने प्रतिनिधियों का चुनाव और जनप्रतिनिधियों को व्यवस्थापिका सभा में आचरण दलीय भावना से मुक्त होना चाहिए। हमने जिस व्यक्ति को चुना वो व्यक्ति लोकसभा या विधानसभा में बैठता है तो वो इस प्रकार बैठे कि उसमें दल की भावना तो बिल्कुल भी ना बचे और केवल और केवल वो मानव कल्याण की ओर ध्यान दे और अपने विवेक से राष्ट्रीय हित के कार्य कर सके, दल के बंधनों से मुक्त हो सके। तो ये दल विहीन लोकतंत्र के बारे में, लोकतंत्र में सुधार में कौन कहते थे? जयप्रकाश नारायण जी कहते थे कि दल विहीन लोकतंत्र में क्या होगा, व्यक्ति अपने दल से अलग रहेगा और दलीय भावना से मुक्त रहेगा तो वो राष्ट्रीय हित के कार्य कर सकेगा। ठीक है, क्योंकि उसमें दल का कोई सुधार या दल का कोई लाभ दिलाने की उसके दिल में कतई इच्छा नहीं रहेगी, तो दलों को समाप्त कर देना चाहिए। ये कौन कहते थे? जयप्रकाश नारायण जी। दल विहीन लोकतंत्र लोकतंत्र में सुधार के लिए आवश्यक है। ठीक है, दूसरा, दूसरा ये सुधार के अंदर जो पॉइंट रखते थे कि भाई दलीय व्यवस्था में जो हमारी निर्वाचन प्रणाली है, ठीक है, जो हमारी निर्वाचन प्रणाली है वो निर्वाचन प्रणाली भी गलत है। प्रत्यक्ष चुनाव के स्थान पर परोक्ष निर्वाचन पद्धति अपनानी चाहिए। ये कौन कहते थे? जयप्रकाश नारायण। जो हमारी प्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली है इसको ये गलत बताते थे और ये कहते थे कि कौन सी प्रणाली होनी चाहिए, परोक्ष निर्वाचन प्रणाली होनी चाहिए। ये विचार किसके थे? जयप्रकाश नारायण के, अपने लोकतंत्र के सुधार के लिए। ठीक है, सत्ता का विकेंद्रीकरण और सामुदायिक समाज होना चाहिए, लोकतंत्र में सुधार ये चाहते थे। और इन्होंने बहुत सारे पॉइंट इसीलिए दिए थे कि भाई सत्ता जो है, विद्यमान लोकतंत्र में बुराइयां हैं और उन बुराइयों को हटाने के लिए जयप्रकाश नारायण अपने विचार दे रहे हैं, अपना जोर दे रहे हैं। तो जयप्रकाश नारायण जी ये चाहते थे कि समाज का पुनर्निर्माण पिरामिड की तरह हो, एक पिरामिड की तरह हो, मतलब सबसे नीचे के स्तर पर ग्रामीण समाज, उस पर क्षेत्रीय, फिर जिला स्तरीय, फिर प्रांत और फिर राष्ट्रीय समुदाय की स्थिति स्वीकार करें। तो मतलब ये सत्ता का क्या चाहते थे विकेंद्रीकरण चाहते थे। ठीक है, सत्ता का क्या चाहते थे? विकेंद्रीकरण चाहते थे। तो ये ऐसी स्थिति स्वीकार करते थे कि जिसमें नीचे के स्तर पर ग्रामीण समाज, फिर क्षेत्रीय, फिर जिला स्तरीय, फिर प्रांतीय, फिर राष्ट्रीय समुदायों की स्थिति स्वीकार हो। इसमें प्रत्येक स्तर पर सामुदायिक जीवन दृष्टिकोण विकसित करना होगा। ये इसलिए करना होगा, समस्त समुदायों के कार्यों को सामान्यतया सामुदायिक जीवन ही एकीकृत कर सकता है। इन्होंने सामुदायिक जीवन पर जोर दिया कि जितने भी काम होंगे जी सामुदायिक जीवन के दृष्टिकोण से उसे सामुदायिक समाज या सामुदायिक जीवन के माध्यम से ही किया जा सकता है, जो कि एकीकृत होगा। तो जयप्रकाश नारायण की लोकतंत्र की सबसे बड़ी आवश्यकता ये थी कि व्यक्ति राज्य पर कम से कम निर्भर रहे, कि व्यक्ति की निर्भरता राज्य पर क्या हो, कम से कम हो। लोकतंत्र में सुधार में यही कहते थे कि व्यक्ति जो है वो राज्य पर कम से कम निर्भर हो, जितना कम से कम निर्भर होगा उतना ही अच्छा शासन चलेगा, अच्छे राज्य की स्थापना हो पाएगी। ठीक है, तो जीवन स्तर उठाने के लिए, जीवन स्तर को बढ़ाने के लिए, ऊंचा उठाने के लिए इन्होंने अपने विचार दिए और अपने कार्यों के प्रति ये कटिबद्ध रहे। ठीक है, अब देखो JP NARAYAN का सर्वोदय दर्शन क्या था। तो जयप्रकाश नारायण जी, गांधी जी और गांधी जी के बाद आचार्य विनोबा भावे जी द्वारा प्रतिपादित सर्वोदय दर्शन में विश्वास करते थे। मतलब गांधी जी के सर्वोदय दर्शन में, फिर आचार्य विनोबा भावे जी के सर्वोदय दर्शन में ये विश्वास करते थे। 1944 में उन्होंने यानी जयप्रकाश जी ने सर्वोदय आंदोलन को जीवन दान दे दिया। सर्वोदय का शाब्दिक और भावात्मक अर्थ होता है किसी एक वर्ग विशेष का नहीं जबकि सबका कल्याण। सर्वोदय, सभी का एक साथ उदय हो, सभी का एक साथ कल्याण हो, किसी एक वर्ग विशेष पर हम ध्यान नहीं देंगे। तो सर्वजन के हित पर आधारित था क्या? सर्वोदय दर्शन। अब इसमें क्या होगा, जब हम सभी सभी जातियों पर, सभी समुदायों पर हित की बात करके आदर्श सामाजिक व्यवस्था की स्थापना करेंगे तो इसके कुछ आधार भी होने चाहिए। तो सर्वोदय दर्शन के आधार कितने बताए इन्होंने? पांच आधार बताए। ध्यान में रखिएगा कि सर्वोदय दर्शन में जयप्रकाश जी ने पांच आधार बताए। कितने आधार बताए? पांच। जिसमें देखिए, जाति रहित वर्ग रहित समाज की स्थापना, सार्वजनिक क्षेत्र में स्वच्छ और कुशल प्रशासन, सामाजिक व्यवस्था का आधार विकेंद्रीकरण हो, समस्त शक्ति जनता को प्राप्त हो और अधिकारी वर्ग द्वारा अपने आप को जनता का स्वामी नहीं मानना, जबकि क्या मानना, सेवक मानना। तो ये पांच आधार दिए इन्होंने सर्वोदय दर्शन में, जिससे क्या होगा, जाति व्यवस्था, वर्ग व्यवस्था ये खत्म होगी, अधिकारी वर्ग अपने आप को जनता का स्वामी नहीं कहेंगे बल्कि वो सेवक हैं, समस्त शक्ति जनता को प्राप्त होगी और सामाजिक व्यवस्था का आधार क्या होगा, सत्ता का विकेंद्रीकरण यानी सामुदायिक समाज की स्थापना हो पाएगी। तो जयप्रकाश जी नारायण के शब्दों में कहें तो एक अहिंसक, शोषण रहित और सहकारिता के आधार पर स्थापित समाज जो होगा वो सर्वोदय दर्शन पर खरा उतरेगा। ठीक है, शोषण नहीं होगा, हिंसा नहीं होगी, इस आधार पर समाज की स्थापना की उन्होंने बात की थी। वो कहते थे कि बंजर भूमि को कृषि योग्य बनाया जाए और उस पर सामूहिक कृषि की जाएगी। बंजर भूमि को कृषि योग्य बनाओ और फिर उस पर कैसी कृषि हो, सामूहिक कृषि की जाए। तो ये इन्होंने अपने विचार दिए और जयप्रकाश नारायण जी ने ग्राम पंचायतों को फिर से सबल बनाने के लिए विचार दिए और वो कहते थे कि ग्राम पंचायतों को सबल बनाना आवश्यक है और वो कहते थे कि ग्राम पंचायतों में बहुमत निर्णय के स्थान पर सर्वसम्मत निर्णय की पद्धति को अपनाए जाने की आवश्यकता है। तो ये क्या है, ये है सर्वोदय दर्शन, जो किससे प्रेरित थे, गांधी जी से और गांधी जी के बाद आचार्य विनोबा भावे जी से। तो ये पॉइंट बिल्कुल क्लियर करते हुए चलिएगा। मुझे आशा है कि आपको टॉपिक अच्छे से जो भी बताया जा रहा है वो समझ में आ रहा होगा। यदि टॉपिक समझ में आ रहा है दोस्तों तो वीडियो पे लाइक जरूर कर दीजिएगा। ठीक है, तो ये हुआ सुधार, लोकतंत्र में सुधार के पॉइंट देखे हमने, सर्वोदय दर्शन को समझा। अब समझते हैं कि इनके समग्र क्रांति से क्या विचार थे। जो ये समग्र क्रांति के बारे में कहते थे जयप्रकाश नारायण जी कि भाई समग्र क्रांति की अवधारणा के अंतर्गत ये क्या कहते थे। तो देखो, समग्र क्रांति यानी टोटल रिवॉल्यूशन, तो जयप्रकाश जी के चिंतन की एक प्रमुख महत्वपूर्ण बड़ी अवधारणा है, ये मान लीजिएगा। इन्होंने अपने समग्र क्रांति से उनका मतलब ये था कि मूलभूत परिवर्तन और ऐसी व्यवस्था की स्थापना जो आर्थिक सामाजिक न्याय पर आधारित हो, ध्यान में रख लीजिएगा, आर्थिक न्याय सामाजिक न्याय पर आधारित हो, ऐसी मूलभूत परिवर्तन और व्यवस्था की स्थापना ये करना चाहते थे समग्र क्रांति के माध्यम से। ठीक है, अब देखो 1974 में 1974 में जयप्रकाश जी ने अपने एक भाषण में समग्र क्रांति के बाद स्थापित समाज की व्यवस्था की व्याख्या की और वो व्याख्या उन्होंने किस प्रकार की उसे हम अपने शब्दों में आपको बताते हैं। वो कहते थे कि ऐसा लोकतांत्रिक समाज बनेगा जिसमें हर एक नागरिक श्रमिक होगा, कोई भी सेठ साहूकार नहीं होगा, श्रमिक होगा। प्रत्येक नर नारी में समानता स्थापित होगी, सबको समान अवसर मिलेंगे, व्यक्तियों की आय में इतना अंतर नहीं होगा कि जातीय वर्ग भेद वहां पर बन सके, खड़े हो सके। सारी संपत्ति का स्वामी समाज होगा, प्रगति योजनाबद्ध होगी, श्रम आनंद से समन्वित होगा और जीवन आर्थिक दृष्टि से संपन्न, संपूर्ण और सुंदर होगा। तो ये जो इन्होंने बातें कही, ये दरअसल में इनका एक सपना बनकर ही रह गई, क्योंकि ये एक आदर्श समाज की व्याख्या थी। इन्होंने अपने भाषण में ये बात कही, तो ये समग्र क्रांति के माध्यम से इतना बड़ा परिवर्तन लाने की बात कर रहे थे, जिसमें पूरा समाज सुंदर होगा, संपूर्ण होगा और आर्थिक दृष्टि से जीवन हर एक व्यक्ति का, नर हो नारी हो, संपन्न होगा। ठीक है, तो ये इनकी समग्र क्रांति के विचार थे। समग्र क्रांति के उद्देश्य या तत्व कौन-कौन से थे, वो हम यहाँ पे एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। कि लोकतंत्र को उसकी वास्तविक शक्ति लौटाना चाहते थे कौन? जयप्रकाश नारायण जी लोकतंत्र को उसकी वास्तविक शक्ति, शक्ति लौटाना चाहते थे समग्र क्रांति के माध्यम से। जयप्रकाश नारायण जी इस बात पर बहुत ज़्यादा जोर देते थे अपने आंदोलन में कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में पाँच वर्ष में एक बार अपने प्रतिनिधि, अपने प्रतिनिधि चुनकर जनता के अधिकार और कर्तव्यों को पाकर इतिश्री कर लेते हैं, यानी बस मामला खत्म कर लेते हैं, और व्यवहार के अंतर्गत जनता का अपने प्रतिनिधियों पर कोई भी नियंत्रण नहीं रहता और वो सेवक नहीं बनते, वो मालिक बन जाते हैं। जबकि ठीक इनके उलट ये ये चाहते थे कि जो प्रतिनिधि चुना गया है उसका ये कर्तव्य बनता है कि वो अपनी सारी व्यवस्था सही करे, एक सेवक के प्रति कार्य करे। तो लोकतंत्र को उसकी वास्तविक शक्ति लुटाने के लिए इन्होंने सत्ता पर प्रभावपूर्ण और वास्तविक नियंत्रण की व्यवस्था बने ऐसी बात कही। जो हमारी प्रेस है, मीडिया है, न्यायपालिका, विपक्ष और बुद्धिजीवी वर्ग जिनकी भूमिका होती है वो अपनी वास्तविक भूमिका निभाएं, ऐसी इन्होंने बात कही। निर्भयता की भावना हो, किसी भी प्रकार का डर ना हो, जो व्यक्ति को जिसका जैसी ड्यूटी है वो अपनी ड्यूटी निभाए। बुद्धिजीवी वर्ग स्वतंत्र चेतना शक्ति और नैतिक साहस से अपना कार्य करे और शासक दल का विकल्प बन सके, ऐसी व्यवस्था ये चाहते थे। ठीक है, तो लोकतंत्र को वास्तविक बनाने के लिए जयप्रकाश जी ने मुख्यतः दो सुझाव दिए थे। एक तो दिया था जन समितियों की स्थापना और दूसरा दिया था प्रत्याहन यानी रिकॉल। जन समितियों की स्थापना की जाए और दूसरा यदि कोई आपका जो प्रतिनिधि है वो कुशल नहीं है, कार्य नहीं कर पा रहा है, तो भाई उसको जिस पद पे आपने भेजा है ना, उस पद से आप उसे वापस बुला लीजिए, वापस बुला लीजिए। तो ये दो बातें उन्होंने कही कि एक तो जन समितियों की स्थापना हो देखरेख के लिए, दूसरा जिस भी प्रतिनिधि को आपने चुना है आप उसे वापस बुला सकते हैं जब भी वो कार्य ईमानदारी से नहीं करे।
समग्र क्रांति के अंतर्गत ही इन्होंने विचार दिया कि भाई सत्ता का विकेंद्रीकरण होना चाहिए। सत्ता का विकेंद्रीकरण, जब तक सत्ता का विकेंद्रीकरण रहेगा तानाशाही, जब तक सत्ता का केंद्रीकरण भावना रहेगी तानाशाही बन जाएगी, तानाशाही का खतरा बना रहेगा, इसलिए सत्ता का विकेंद्रीकरण होना चाहिए। पिरामिड की भांति इन्होंने कहा, पिरामिड की प्रति पिरामिड की तरह सत्ता बननी चाहिए। ये हमने थोड़ी देर पहले भी आपको बताया था, ग्रामीण स्तर से शुरू होकर लास्ट तक, और जो भी इसमें सेवक समझे खुद को, मालिक ना समझे। ठीक है, समग्र क्रांति के इन्होंने ये कहा कि लोक शक्ति को जागृत करने की आवश्यकता है, कि जनता को अपने अधिकार, अपनी शक्तियों को उनको बताना पड़ेगा कि कितने सारे आप लोग हो, आप अपने प्रतिनिधियों को चुनते हो, लेकिन वो प्रतिनिधि अपने कर्तव्यों को सही तरीके से निर्वाह नहीं करते, तो आपको जागना होगा ताकि आप जो रिकॉल वाली जो शक्ति है उसे काम में ले सके, उन्हें उनके पद से हटा सकें। और ये काम कैसे होगा? ये जागरूकता लाने से होगा, एक परिवर्तन लाने से होगा, एक न्यायपूर्ण व्यवस्था की स्थापना करने से होगा। तो जयप्रकाश जी राजनीतिक दलों द्वारा समय-समय पर संचालित प्रतिरोध आंदोलनों से भी संतुष्ट नहीं थे। ठीक है, क्योंकि राजनीतिक दल तो ये समाप्ति करना चाहते थे, तो इसलिए ये उससे संतुष्ट भी नहीं थे। तीसरा हम देखें अब कि जयप्रकाश जी का समाजवाद के लिए क्या विचार था, समाजवाद के बारे में जयप्रकाश जी क्या सोचते थे, उसके बारे में उनके विचार हम यहाँ पे आगे समझ लेते हैं। तो देखिए, समाजवाद के बारे में जयप्रकाश जी के क्या विचार थे कि भारत के जितने भी समाजवादी चिंतक हैं, जयप्रकाश नारायण जी को विशिष्ट स्थान मिला हुआ है, मिला हुआ है, हमने शुरू में ही देखा था। तो जयप्रकाश नारायण संभवतया अपने सार्वजनिक जीवन के प्रारंभ में एक ऐसी व्यवस्था की स्थापना के बारे में सोच रहे थे जो आर्थिक सामाजिक न्याय पर डिपेंड हो, आधारित हो, और व्यक्ति है ना, व्यक्ति राज्य पर कम से कम आश्रित हो, राज्य पर आश्रितता उसकी मिटे और वो स्वयं पर, स्वयं पर यानी सेल्फ डिपेंड एक जीवन जिए, राज्य पर वो टिका ना रहे। ठीक है, तो आर्थिक सामाजिक न्याय की स्थापना वो चाहते थे। तो जयप्रकाश जी ने अपनी रचना वाई सोशलिज्म, एक इनकी किताब है वाई सोशलिज्म, उसमें इन्होंने समाजवाद क्यों, उसमें ये बताया था कि समाजवाद आर्थिक और सामाजिक पुनर्निर्माण का एक संपूर्ण सिद्धांत है, जिसका उद्देश्य क्या होता है, समाज का समन्वित विकास करना। इसलिए ये चाहते थे कि समाजवाद का विकास हो, और जयप्रकाश जी आर्थिक समस्याओं के हल को प्राथमिकता देते थे। इसी कारण वो समाजवाद की ओर बढ़े और समाजवाद की ओर आकर्षित हुए, और समाजवाद में जितने भी चिंतक थे उसमें अपना स्थान इन्होंने अग्रणी बनाया। इनकी किताब का नाम ध्यान में रखिएगा एक और, समाजवाद क्यों, वाई सोशलिज्म। ठीक है, लोकतांत्रिक समाजवाद के ये पक्षधर थे, भारतीय संस्कृति के विरुद्ध नहीं थे। इन्होंने समाजवाद में ऐसी कोई बात नहीं की जो कि भारतीय संस्कृति के विरुद्ध हो। भारत की परंपराएं जो थी, जिसमें शोषणवादी परंपरा हो, उसको इन्होंने हटाना चाहा था। तो भारत की परंपराएं शोषणवादी नहीं थी और इन्होंने भारत में हमेशा से ही बंधुत्व और सहयोग के विचार को सबसे ऊपर स्थान दिया था। ठीक है, अब इनके बारे में आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि भाई इन्होंने कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना भी की थी 1934 में। छोटे-छोटे पॉइंट्स और देख लीजिएगा। 1934 में, 1934 में कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना भी इन्होंने की थी आचार्य नरेंद्र देव और अन्य साथियों के सहयोग से। कहा कि मेन जो कांग्रेस पार्टी थी उसी के अंदर ही इन्होंने कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना कर दी। भारत के स्वाधीनता संग्राम में एक प्रमुख सेनानी भी थे। 1942 में जब गांधी जी का करो या मरो का जो आह्वान था, उसमें जयप्रकाश जी हजारीबाग जेल में नजरबंद कर दिए गए थे। 1942 में हजारीबाग जेल के केंद्रीय जेल से ये भाग गए और फिर अंडरग्राउंड हो गए। ठीक है, इस प्रकार इन्होंने अपनी आज़ादी के दौरान भी उन्होंने योगदान दिया। 1946 में उन्होंने कैबिनेट मिशन योजना का भी विरोध किया और विचार रखा था कि संविधान सभा के सदस्य जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होने चाहिए। उन्होंने अपने लिए संविधान सभा की सदस्यता का प्रस्ताव अस्वीकार कर दिया था। ठीक है, 1948 में इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस छोड़कर भारतीय समाजवादी पार्टी बनाई और भारत बाद में इस पार्टी ने प्रजा समाजवादी पार्टी का रूप लिया। उन्नीस सौ तिरपन में जवाहरलाल नेहरू और जयप्रकाश नारायण के बीच इस समस्या पर बातचीत भी हुई थी। राष्ट्रीय पुनर्निर्माण तथा विकास के लिए कांग्रेस और प्रजा समाजवादी दल के बीच सहयोग किस प्रकार स्थापित किया जाए। लेकिन बैतूल का एक सम्मेलन हुआ जिसमें समाजवादी नेताओं ने आपसी सहयोग के प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया था। आचार्य विनोबा भावे का चाहे भूदान आंदोलन हो, सर्वोदय क्रांति को, उसको इन्होंने अपनाया और अपने विचार आगे से आगे इन्होंने बढ़ाए थे। और फिर क्या हुआ था, 1975 में ये जेल में बंद हो गए थे। जनता ने इसे प्रेम से लोकनायक का नाम भी दिया था। लोकनायक जयप्रकाश नारायण बोला जाता है। तो एक उपाधि और ध्यान में रखिएगा, लोकनायक जनता ने कहा था इन्हें। तो 1975 में जेल में बंद, जेल में बंद होने के कारण स्वास्थ्य में गिरावट, स्वास्थ्य में गिरावट के कारण उन्नीस सौ उन्यासी में इनका निधन हो गया। और इस प्रकार जयप्रकाश नारायण जी ने भारतीय लोकतांत्रिक समाज के लिए, भारत में दलीय पद्धति के लिए अपने जितने भी विचार दिए दलविहीन लोकतंत्र के लिए, वो सारे के सारे विचार बहुत सराहनीय हैं और इन्होंने बहुत अपना योगदान दिया।
तो आलोचकों ने जयप्रकाश नारायण के समस्त चिंतन में एक कमी बताई। उन्होंने कहा कि जय जयप्रकाश नारायण जी के विचार प्रेरणादायक होते हुए भी व्यवहारिक नहीं कहे जा सकते, क्योंकि भाई क्रांति दलविहीन लोकतांत्रिक विचारधारा पर आधारित थी और बिना दल के आजकल हम अब किसी भी प्रकार की पार्टी के बिना देश नहीं चल सकता। ऐसे ऐसे लोगों ने आलोचना की, टिप्पणियां की, ठीक है। और फिर मैंने आपको शुरू में बताया था कि गांधी जी ने इन्हें समाजवादी दर्शन का अधिकारी विद्वान बताया। दूसरा, प्रोफेसर विमल प्रसाद ने इन्हें भारतीय समाजवादी दर्शन का मानस पिता कहकर पुकारा। तो इस प्रकार जयप्रकाश नारायण जी के बारे में जितने भी महत्वपूर्ण पॉइंट्स थे, टॉपिक थे, हमने यहाँ पे समाहित किए। बाद में जब वन लाइनर की सीरीज आपके लिए लेकर आएंगे तो आपके लिए उनमें बहुत सारे पॉइंट हम वहाँ पे बता देंगे, ठीक है। तो वीडियो नोट कैसा लगा दोस्तों, अपने कमेंट जरूर लिखिएगा। चैनल को शेयर सब्सक्राइब करते रहिए और वीडियो को लाइक किए बिना मत जाया करिए। अपने हर सोशल प्लेटफॉर्म पर अपने हर दोस्त के पास जिसे भी ज़रूरत है इसे ज़रूर सेंड कीजिएगा। वीडियो नोट देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।